अभी तक हम POLITY में जो लेक्चर कवर कर चुके हैं वहाँ पर हमने directive principle of states, DPSP, उसके बाद हमने देखा था फंडामेंटल ड्यूटीज, और अब हम स्टार्ट करेंगे कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट फाइव। ये जो भाग पाँच है भारतीय संविधान का, उसका जो हेडिंग है, उसका जो टाइटल है वो है यूनियन एग्जीक्यूटिव, संघ की कार्यपालिका। और इसमें जो आर्टिकल आएंगे वो आर्टिकल होंगे बावन से लेकर एक सौ इक्यावन तक। तो अनुच्छेद का नंबर भी आपको याद रखना पड़ेगा कि आर्टिकल बावन से इक्यावन तक किस भाग में आते हैं, तो पार्ट फाइव भाग पाँच में आते हैं। इस भाग में जो हम चीज़ें पढ़ेंगे उसमें PRESIDENT होगा, यानी यूनियन गवर्नमेंट, केंद्र सरकार के जितने भी ऑफिसर्स रहेंगे जो कॉन्स्टिट्यूशनल हैं उनके बारे में, president, vice president, prime minister, council of minister, parliament, ये सारी चीज़ें हम एक एक करके इनको क्लियर करेंगे, राइट। तो अब हम सबसे पहले स्टार्ट करते हैं PRESIDENT. PRESIDENT से जुड़े हुए जो मेन मेन आर्टिकल हैं उन सबको आप देखते जाएं और उनको मेमोराइज भी करें। आर्टिकल वाइज, कंसेप्ट वाइज, दोनों तरीके से हमें ये याद रखना पड़ेगा किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में अगर आप बैठना चाहते हो तो। सबसे पहले article fifty two which is related to president, there shall be a president of India. Bharat का एक राष्ट्रपति होगा, भारत का एक राष्ट्रपति होगा। ये कहाँ बता दिया जाता है? ये आर्टिकल बावन में, अनुच्छेद बावन में बोला गया है, राइट। उसके बाद तिरेपन में कहा जाता है president shall be the executive head of the union. जो भारतीय संघ है उसका PRESIDENT है क्या? तो PRESIDENT उसका कार्यपालिका शक्ति का प्रमुख है, एग्जीक्यूटिव हेड। किसी भी डेमोक्रेटिक कंट्री में, किसी भी डेमोक्रेटिक कंट्री में जो प्रशासन होता है, जो शासन व्यवस्था है, वो कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग चलती है। तीन बॉडी जो हमने इनिशियली अपने कॉन्स्टिट्यूशन में देखा था, तीन मेजर पिलर होते हैं। एक होता है लेजिस्लेचर, विधायिका। विधायिका का जो काम है वो है लॉ मेकिंग, कानून बनाएगा। तो हमारे यहाँ लेजिस्लेचर, पार्लियामेंट, अगर हम यूनियन की बात करें, स्टेट की बात करेंगे तो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली आ जाते हैं। अब ये जो कानून बना, कानून बन चुका है, बने हुए कानून को लागू कौन कराएगा? तो ये ड्यूटी जो दी गई है वो रहती है सरकार की, और सरकार को ही हम कार्यपालिका कहते हैं। और इस कार्यपालिका का हेड है राष्ट्रपति। कार्यपालिका या एग्जीक्यूटिव हेड राष्ट्रपति होगा। ये जो अपनी कार्यपालिका की शक्तियां हैं उसका यूज राष्ट्रपति खुद करेगा या अपने सबॉर्डिनेट, उसको सलाह और सहायता देने के लिए आज काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होती है, प्राइम मिनिस्टर जिसका हेड होता है। ये आर्टिकल चौहत्तर में इसको हम कनेक्ट करके जोड़ेंगे, राइट। बावन PRESIDENT बता दिया, तिरेपन में बोल दिया जाता है ये एग्जीक्यूटिव हेड है। इससे जुड़ा हुआ क्वेश्चन स्टेट PCS में पूछा गया है, जहां पूछा गया था कि भारत का राष्ट्रपति कौन होता है, head of the legislature, head of the judiciary. तो यहाँ पर मेजर जो आर्टिकल बावन बोल देता है कि ये कार्यपालिका शक्ति का प्रमुख है।
भारत के राष्ट्रपति वर्तमान में महामहिम श्री रामनाथ कोविंद, इनकी सहायता काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जिसके मुखिया प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के द्वारा। अगला इसका आर्टिकल देखेंगे हम, PRESIDENT से जुड़ा हुआ, वो आता है 54। 54 में जो बातें की गई हैं वो इसके इलेक्शन से रिलेटेड है कि भारत का जो राष्ट्रपति होगा वो हेरिडिटरी नहीं होगा, कि एक ही परिवार का व्यक्ति, जैसा ब्रिटेन है, ब्रिटेन में राष्ट्रपति पद नहीं होता है, लेकिन वहाँ राजा या रानी, महाराजा या महारानी का पोस्ट है, वो उसी फैमिली को हमेशा दिया जाता है। हमारे यहाँ महाराजा और महारानी वाला कल्चर नहीं है। हमारे यहाँ का जो हेड है वो PRESIDENT है, बट PRESIDENT यूएस के PRESIDENT से थोड़ा सा अलग है। यूएस का PRESIDENT पूरा पावरफुल होता है, वो रियल और कॉन्स्टिट्यूशनल हेड होता है। हमारे यहाँ जो PRESIDENT है वो रियल हेड नहीं है, ये सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशनल हेड है। दोनों में डिफरेंस क्या? डिफरेंस ये रहता है कि कॉन्स्टिट्यूशन में इसे हेड बोला गया है, रियल पावर इसके अंदर नहीं दी गई है, वो यहाँ काउंसिल ऑफ मिनिस्टर को दी जाती है। क्लियर? अब हम देखें इसमें जो PRESIDENT बनेगा भारत का वो कैसे बनेगा, तो चुनाव के द्वारा, निर्वाचन के द्वारा, इलेक्शन के द्वारा। अब इसका इलेक्शन ऐसा नहीं कि 18 और 18 प्लस जितने भी इंडियन सिटीजन हैं वो उसको इलेक्ट करते होंगे। यहाँ पर इसके इलेक्शन के लिए कुछ क्राइटेरिया फिक्स किया गया। इसमें कुछ सिलेक्टेड पर्सन्स, वो जो सिलेक्टेड पर्सन्स हैं उस उन पर्सन्स को, उन लोगों को हम बोलते हैं इलेक्टोरल कॉलेज या निर्वाचक मंडल। निर्वाचक मंडल के द्वारा राष्ट्रपति का चुनाव होगा। अब ये निर्वाचक मंडल में कौन-कौन लोग बिलोंग करते हैं, इसमें लिखा हुआ है elected member of Lok Sabha, elected member of Rajya Sabha and elected member of legislative assemblies. राज्यों की जो विधानसभाएं हैं वहां के चुने हुए विधायक राष्ट्रपति को वोट दे सकते हैं। लोकसभा के चुने हुए निर्वाचित विधायक वोट दे सकते हैं, राज्यसभा के निर्वाचित विधायक वोट दे सकते हैं। ये इलेक्टेड के अलावा भी कुछ होता है क्या? लोकसभा में दो एंग्लो इंडियन कम्युनिटी के मेंबर होते हैं, राज्यसभा में 12 मेंबर होते हैं जिन्हें राष्ट्रपति नॉमिनेट करता है, तो उनको अधिकार नहीं मिला हुआ है PRESIDENT के इलेक्शन में पार्टिसिपेट करने का। अब एक क्वेश्चन आ जाता है हमारे दिल्ली के मुख्यमंत्री का, जो बहुत सारे आरोप लगाते रहते थे। इनका क्वेश्चन है राष्ट्रपति के चुनाव में मेरा क्या होगा? जब आपने इलेक्टोरल कॉलेज बनाया, उसमें लिख दिया कि state legislative assembly Delhi state में नहीं आता है, दिल्ली क्या है, यूनियन टेरिटरीज, केंद्र शासित प्रदेश, तो इनका क्वेश्चन वाजिब है कि राष्ट्रपति के चुनाव में मेरा क्या होगा। तो इनके लिए आंसर है कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट के द्वारा एक प्रोविजन किया गया कि सेवन यूनियन टेरिटरीज में दो केंद्र शासित प्रदेश, दो यूटीज हैं, एक दिल्ली और दूसरा पौंडीचेरी। यहाँ पर असेंबली क्रिएट की गई। असेंबली यानी विधानसभाएं बनाई गई। तो विधानसभा है तो यहाँ पर विधायक होंगे, तो यहाँ के विधायक भी दिल्ली और पौंडीचेरी के एमएलएज भी PRESIDENT के इलेक्शन में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो भाई साहब का रिएक्शन कुछ इस टाइप का हो जाता है। तो याद रखना 54 में PRESIDENT के इलेक्शन से रिलेटेड बात की जाती है। नेक्स्ट आता है 55। तो 55 से पहले कुछ चीजें और देखो। यहाँ पर इलेक्टेड मेंबर को ही आपने बोला है कि वो PRESIDENT के इलेक्शन में पार्टिसिपेट करता है, तो नॉमिनेट मेंबर क्यों पार्टिसिपेट नहीं करता? दो एंग्लो इंडियन, बारह राज्यसभा के और हर स्टेट असेंबली में एक एक एंग्लो इंडियन होता है जिसे गवर्नर अपॉइंट करता है, उनको क्यों यहाँ अधिकार नहीं दिया गया? तो इसका सिंपल और एक लाइन का आंसर है निष्पक्षता बनाए रखने के लिए, न्यूट्रलिटी बनाए रखने के लिए। कैसी न्यूट्रलिटी? ये एंग्लो इंडियन और राज्यसभा के 12 मेंबर, इनको नॉमिनेट PRESIDENT करता है, यानी PRESIDENT ने ही आपको वो पोस्ट दी, देन हो सकता है वो लोग क्या करें, वो फिर बायस्ड हो सकते हैं, वो निष्पक्ष नहीं रहेंगे, इसलिए इनको नहीं रखा जाता है PRESIDENT के इलेक्शन में। बट यहाँ आगे याद रखना कि महाभियोग जब PRESIDENT पर लगेगा, महाभियोग इम्पीचमेंट, PRESIDENT जब कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग काम ना करे, वायलेशन करे, तो उसको उसके टाइम ड्यूरेशन से पहले हटाने के लिए जो सिस्टम है उसे हम महाभियोग इम्पीचमेंट के नाम से जानते हैं। महाभियोग में नॉमिनेटेड मेंबर भी पार्टिसिपेट करेगा, इलेक्शन में नहीं करेगा। नेक्स्ट, लेजिस्लेटिव असेंबली मींस आपने विधायकों को तो रख दिया, एमएलएज को तो यहाँ पर बोला है कि आप उसके इलेक्शन में पार्टिसिपेट कर सकते हो। नॉमिनेटेड जो एमएलएज हैं उनको भी आपने अलग कर दिया, नॉमिनेटेड मेंबर्स पार्लियामेंट के हैं उनको अलग कर दिया, बट इम्पीचमेंट के समय उनको इन्वॉल्व किया। अब वो स्टेट जिनमें सेकेंड हाउस होता है, दूसरा सदन जिसे हम विधान परिषद या लेजिस्लेटिव काउंसिल बोलते हैं, क्या वो लोग PRESIDENT के इलेक्शन या इम्पीचमेंट में पार्टिसिपेट करते हैं? तो यहाँ याद रखना कि विधान परिषद के सदस्य ना तो PRESIDENT के इलेक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं और ना ही PRESIDENT को जब हटाया जाए तो उनकी कोई भूमिका रहती है। अब क्वेश्चन मेरे दिमाग में आया, after all I am citizen of India, क्या मैं राष्ट्रपति को चुन सकता हूँ? जब राष्ट्रपति मेरे देश का प्रमुख है तो क्या मैं राष्ट्रपति को चुन सकता हूँ? आपके दिमाग में भी ये क्वेश्चन आ सकता है कि आप राष्ट्रपति के इलेक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं तो डायरेक्टली मैं, आप यानी हम सामान्य लोग जो भारत के नागरिक हैं, जो विधायक सांसद नहीं हैं, वो राष्ट्रपति के चुनाव में डायरेक्ट कोई इंटरफेयर नहीं करते, लेकिन इनडायरेक्टली हमारा इसमें कंट्रीब्यूशन होता है। कैसे इनडायरेक्टली होता है? हमने लोकसभा मेंबर को वोट किया, लोकसभा मेंबर ने PRESIDENT को वोट किया, हमने एमएलएज को वोट किया, एमएलएज के द्वारा PRESIDENT के इलेक्शन में वोट किया जाता है, एमएलएज के द्वारा राज्यसभा के मेंबर को वोट किया जाता है, राज्यसभा का मेंबर PRESIDENT को इलेक्ट करता है। तो डायरेक्ट ना होकर के इनडायरेक्टली हमारा कुछ ना कुछ इसमें रोल होता है। क्लियर?
इसके आगे देखें नेक्स्ट आर्टिकल 55, इसमें प्रोसेस है PRESIDENT के इलेक्शन का। PRESIDENT के इलेक्शन का जो प्रोसेस है वो कौन सा प्रोसेस है, मैनर ऑफ प्रेसिडेंशियल इलेक्शन, इसमें बताया गया है proportional representation by means of single transferable votes, आनुपातिक प्रतिनिधित्व की एकल संक्रमणीय विधि के द्वारा राष्ट्रपति का चुनाव कराया जाएगा। What is proportional representation by means of single transferable? आप में से कई सारे लोगों ने वोट किया होगा, जहां जैसे आपने लोकसभा के लिए, आपने विधानसभा के लिए, पंचायत के लिए या नगर निगम म्युनिसिपल कॉरपोरेशन जो वार्ड मेंबर रहते हैं उनके लिए कभी वोट किया होगा। तो आप याद करो आपके सामने या तो बैलेट पेपर होगा या इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन होगी। जितने कैंडिडेट उस इलेक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं उनके नाम, उनके जो भी सिंबल दिए गए हैं और सामने एक बटन लगा रहता है, हम उस बटन को दबा देते हैं। जितने भी कैंडिडेट हैं उनसे अगर एक वोट ज़्यादा जिसको मिलता है, सबसे ज़्यादा जिसको वोट मिले, अगर अदर कैंडिडेट से अगर सिंगल वोट के मार्जिन भी रखता है तो वो इलेक्ट हो जाता है, जीत जाता है। लेकिन PRESIDENT राष्ट्रपति के इलेक्शन के लिए जो प्रोसेस है वो थोड़ा सा अलग किया गया है। वो प्रोसेस इस टाइप का है। सबसे पहले देखा जाएगा कि PRESIDENT के इलेक्शन में कितने लोग पार्टिसिपेट करते हैं। ये काफ़ी डिटेल है तो मैं इसको अगले लेक्चर में कवर करूंगा। मान के चलें दो या तीन लोग पार्टिसिपेट करते हैं, तो ये जो इलेक्टोरल कॉलेज, जिन जो लोग जो वोट देंगे किसको, PRESIDENT को, PRESIDENT को जो हम वोट देंगे। अब तो आर्टिकल 55 में वो सारी बातें की गई हैं कि PRESIDENT को कैसे चुना जाएगा। तो यहाँ पर जो 55 में बातें की जाती हैं कि आनुपातिक प्रतिनिधित्व की एकल संक्रमणीय विधि का जो हम प्रयोग करेंगे, तो इसका जो इलेक्शन प्रोसेस है इसको हम एक अगले लेक्चर में कंप्लीट करेंगे, वहाँ पर देख सकते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल आता है 56, इसमें PRESIDENT के बारे ड्यूरेशन बताया जाता है कि भारत का राष्ट्रपति कितने समय तक रहेगा। तो उसका जो ड्यूरेशन है वो 5 ईयर, 5 साल पूरा होने से पहले ये कभी भी रेजिग्नेशन कर सकता है, रिजाइन करेगा, रिजाइन करेगा उपराष्ट्रपति को। और एक चीज़ और याद रखना कि भारत का उपराष्ट्रपति अपना रेजिग्नेशन राष्ट्रपति को देता है और वो उपराष्ट्रपति को, दोनों एक दूसरे को अपना त्यागपत्र दे सकते हैं। 56 में ही ये बताया जाता है कि राष्ट्रपति को 5 साल से पहले भी हटा सकते हैं, मगर हटाएंगे किस आधार पर, तो वो होगा वायलेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन। और वो प्रोसेस क्या रहेगा उसे हम बोलते हैं इम्पीचमेंट या महाभियोग। महाभियोग के द्वारा भारत के राष्ट्रपति को उसका 5 साल कंप्लीट होने से पहले कभी भी हटाया जा सकता है।
यहाँ पर आपको ये चीज़ें याद रखनी चाहिए। एक बात और याद रखनी है कि राष्ट्रपति का जो पद है वो कभी भी एक सेकंड के लिए भी वैकेट नहीं किया जाता। भारत का राष्ट्रपति जो है कार्यपालिका शक्ति का प्रमुख है। इन केस अगर राष्ट्रपति ने का देहांत हो गया, उसने रिजाइन कर दिया, हम नए राष्ट्रपति का चुनाव नहीं करा सके, तब क्या किया जाएगा? उस सिचुएशन में वाइस PRESIDENT जो रहता है वो एज आ एक्टिंग PRESIDENT काम करता है। अगर वाइस PRESIDENT भी नहीं है तो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है, उसको ये रेस्पॉन्सिबिलिटी दी जाती है। और अगर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की पोस्ट भी नहीं है तब क्या होगा? तो फिर जो भी सुप्रीम कोर्ट का अवेलेबल सीनियर मोस्ट जज होगा उसको ये जिम्मेदारी दी जाती है। इसलिए ऑर्डिनरी कंडीशन में पाँच साल कंप्लीट होने से पहले ही नए PRESIDENT के इलेक्शन करा लिए जाते हैं। और ऑर्डिनरी कंडीशन अगर नहीं है, कुछ इमरजेंसी है, इन केस वहाँ पर क्या होगा, वहाँ की सिचुएशन में ये पूरा का पूरा चेन बना दी जाती है जो पूरी की पूरी रेस्पॉन्सिबिलिटी संभालती है। ये सिर्फ PRESIDENT के लिए किया गया है, वाइस PRESIDENT के लिए ऐसा नहीं किया जाता है कि उसकी पोस्ट खाली हो जाए तो कंपलसरी है छः महीने के अंदर इलेक्शन कराना। वाइस PRESIDENT के लिए बोला गया है मिनिमम अवेलेबल टाइम। जब हम वाइस PRESIDENT पढ़ेंगे तो वहाँ पर आप देख सकते हो। ठीक, अब हम देखें राष्ट्रपति के बनने की योग्यता। हमारे देश में कोई भी person, a person can become president for the unlimited number of times, कितनी बार राष्ट्रपति बन सकता है। बट यूएस के PRESIDENT के साथ कंडीशनल है, वहाँ एक बार बनने के बाद आप सेकंड टाइम और बन सकते हैं, यानी मैक्सिमम दो बार राष्ट्रपति रह सकता है। हमारे यहाँ के राष्ट्रपति का ड्यूरेशन फाइव ईयर दिया है, बट यूएस के अगर हम PRESIDENT की बात करेंगे तो उनका ड्यूरेशन फोर फोर ईयर, चार साल का रहता है, दूसरी बार आठ साल के लिए। लेकिन इंडिया में अनलिमिटेड नंबर दिया है, बट अभी तक 2017 तक, यानी ये महामहिम रामनाथ कोविंद तक सिर्फ एक व्यक्ति था जो दूसरी बार राष्ट्रपति बन पाया, वो हमारे पहले राष्ट्रपति थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। उसके बाद किसी को अवसर नहीं मिला है सेकंड टाइम राष्ट्रपति बनने का। 58 जो आर्टिकल है, अनुच्छेद 58, उसमें PRESIDENT बनने के लिए जो आपको इलेक्शन लड़ना पड़ेगा वो इलेक्शन की क्वालिफिकेशंस क्या होना चाहिए। तो पहला मस्ट है भारत का नागरिक हो, इंडियन सिटीजनशिप। दूसरी कंडीशन है कि मिनिमम एज इसकी 35 होना चाहिए। मैक्सिमम एज कितना चाहिए राष्ट्रपति के लिए, तो ध्यान रखना गवर्नमेंट ऑफिसर बनने के लिए मिनिमम और मैक्सिमम एज दोनों काउंट होती हैं, लेकिन ये मंत्री यानी राजनीति में आने के लिए कहीं पर भी इनके बारे में मैक्सिमम एज का प्रोविजन नहीं है। बट ये चीज़ याद रखना, ये राष्ट्रपति, प्राइम मिनिस्टर या मिनिस्टर की कंडीशन है, लेकिन जब हम सुप्रीम कोर्ट के जजों को पढ़ते हैं, सीएजी को पढ़ते हैं, तो वहाँ पर वो लिमिट काउंट हो जाती है। क्लियर। तीसरी कंडीशन है रा, राष्ट्रपति बनने के लिए कि वो पर्सन लोकसभा का सदस्य बन सके, ये उसमें क्वालिफिकेशंस हों। Qualifications for election as a member of Lok Sabha. तो लोकसभा का सदस्य बनने के लिए जो क्वालिफिकेशन है वो एक एक्ट बना हुआ है, उसके अनुसार उन पर सारी चीज़ें लागू होती हैं। जैसे मानसिक रूप से विकृत नहीं होना चाहिए, बैंकरप्ट दिवालिया नहीं होना चाहिए, ठीक। बस एज लोकसभा के लिए 25 होती है मिनिमम, तो राष्ट्रपति के लिए पहले मेंशन कर दी गई है कि 35 इयर्स एज होगी। नेक्स्ट आता है 59, इसमें कुछ कंडीशंस इंपोज की जाती हैं राष्ट्रपति के ऊपर। वो कंडीशंस क्या रहती हैं कि राष्ट्रपति बनने के लिए क्वालिफिकेशन 58 बताता है कि ऐसा व्यक्ति जो PRESIDENT बनना चाहता है, if a member of parliament और state legislature is elected as a president, he must vacate his office and it is considered that the person has acquired the office of president. इसको समझने से पहले इतना समझ लो कि यहाँ पर ये बोला जाता है कि राष्ट्रपति बनने के लिए लाभ के पद पर नहीं होना चाहिए, कोई प्रॉफिट वाली पोस्ट। आप कहीं जॉब करते हैं तो पहले जॉब से रिजाइन करो, तब जाके PRESIDENT का इलेक्शन कॉम्पीट कर सकते हो। लेकिन अगर कोई सांसद, विधायक, मंत्री, राज्यपाल, वाइस PRESIDENT, PRESIDENT, PRESIDENT का इलेक्शन लड़ना चाहता है तो उसको रिजाइन नहीं करना पड़ेगा, वो अपने पद पर रहते हुए भी चुनाव लड़ सकता है। अगर समझते हैं कि कोई विधायक या सांसद था, उसने बिना रिजाइन किए हुए PRESIDENT का इलेक्शन लड़ा और PRESIDENT बन गया, तब वो रिजाइन ना करे, किस पर वो अगर विधायक या सांसद था तो, तो यहाँ ये ऑटोमेटिकली समझा जाएगा कि अब उस पर्सन ने राष्ट्रपति के रूप में काम करना शुरू कर दिया है और उसकी विधायकी या सांसदी की पोस्ट खाली हो चुकी है। तो 59 में ये इसकी कुछ कंडीशंस जोड़ दी जाती हैं। नेक्स्ट आता है 60, इससे क्वेश्चन आ जाते हैं। इसमें ओथ और एफर्मेशन दिया गया है कि राष्ट्रपति अपने पद को ग्रहण करने से पहले शपथ लेगा और ये शपथ उसे कौन दिलाएगा? भारत का मुख्य न्यायाधीश दिलाएगा, chief justice of India. In his absence the senior most जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट। अगर भारत का मुख्य न्यायाधीश नहीं है तो जो भी सुप्रीम कोर्ट का वरिष्ठतम उपलब्ध न्यायाधीश होगा उसके द्वारा राष्ट्रपति को शपथ दिलाई जाएगी। क्लियर? नेक्स्ट अब हमारे लिए आर्टिकल आएगा महाभियोग 61 वाला। 61 को एक पिक्चर से समझने की कोशिश करते हैं, राइट। ये राज्यसभा, ये लोकसभा। अब PRESIDENT को हटाने का सिर्फ एक ही ग्राउंड है, वायलेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, संविधान का अतिक्रमण। अतिक्रमण क्या होता है? संविधान के बाहर जाके काम करना। अगर कभी ऐसा किया जाएगा तो संसद के दोनों हाउस, एक लोकसभा दूसरा राज्यसभा <clears throat> के मेंबर के द्वारा PRESIDENT को नोटिस दिया जाएगा।
कितने मेंबर होना चाहिए उस नोटिस को देने के लिए? कम से कम 25%, वन बाई फोर्थ मेंबर होंगे और PRESIDENT को ये नोटिस देंगे कि हम आपको हटाने के लिए संसद में एक प्रस्ताव लाएंगे या हम आपको हटाने के लिए महाभियोग लाने जा रहे हैं। तो लोकसभा और राज्यसभा किसी के भी मेंबर वन बाई फोर्थ ये कंडीशन मस्ट है और मिनिमम 14 डेज प्रायोर, 14 दिन से पहले कभी भी, बट 14 दिन के बाद नहीं दे सकते। अब ये नोटिस मिला, हम यहाँ अपने समझने के लिए देखते हैं कि PRESIDENT को हटाने के लिए, महाभियोग लाने के लिए नोटिस लोकसभा के मेंबर ने दिया हुआ था, तब PRESIDENT को हटाने का जो प्रस्ताव है वो लोकसभा में आएगा। लोकसभा में वो प्रस्ताव टू थर्ड मेजोरिटी से पास हो जाना चाहिए। ये टू थर्ड मेजोरिटी है लोकसभा के कुल सदस्यों का। लोकसभा में टोटल मेंबर इसमें नॉमिनेटेड और अपॉइंटेड दोनों मेंबरों को मिलाया जाएगा। यहाँ पर टू थर्ड मेजोरिटी जो रहेगी, ऐसा नहीं होगा कि उस दिन आने वालों का two third, total member of Lok Sabha का टू थर्ड से ये बिल पास हो जाता है तो इस बिल को सेकेंड हाउस में भेजा जाएगा। यहाँ सेकेंड हाउस राज्यसभा। अब राज्यसभा PRESIDENT को एक चांस देगी कि उसके लिए, उसको हटाने के लिए जो प्रस्ताव लाया जा रहा है तो उस पर वो अपना पक्ष रख सके, क्लैरिफाई कर सके। तो PRESIDENT यहाँ स्वयं या अपने किसी रिप्रेजेंटेटिव को, वकील को, लॉयर को भेज करके अपना पक्ष रख सकता है। राज्यसभा उसके पक्ष से सेटिस्फाइड हो जाती है तो ये प्रपोजल विड्रॉल कर सकती है। राज्यसभा नहीं सेटिस्फाइड होती है तो अब वहाँ वोटिंग होगी और राज्यसभा की टोटल मेंबर के टू थर्ड से ये बिल पास होना चाहिए। जैसे ही राज्यसभा से ये बिल पास हो जाता है, PRESIDENT उसी समय से अपने पोस्ट से मुक्त हो जाता है। ये महाभियोग। अगर नोटिस राज्यसभा ने दिया होता तो बिल राज्यसभा में आता, राज्यसभा से टू थर्ड मेजोरिटी से पास होता, then Lok Sabha में जाता। अब लोकसभा राष्ट्रपति को अवसर देती तो हमेशा सेकंड हाउस क्या रहता है, वो इन्वेस्टिगेटिंग हाउस रहता है। तो ये पूरा का पूरा जो प्रोसेस है इंपीचमेंट वाला, वो आर्टिकल 61 में दिया हुआ है। Grounds violation of constitution are notice given to president signed by 25% members before at least 14 days. Resolution in passed by two third majority of each house separately, या जॉइंट मीटिंग नहीं करा सकते लोकसभा और राज्यसभा की। President is given right to defend himself in the second house. जो भी दूसरा सदन होगा वहां पर वो अपना पक्ष रख सकता है। आज तक भारत में किसी भी राष्ट्रपति को हटाने के लिए महाभियोग नहीं लाया गया, तो ये हम याद रखेंगे। महाभियोग, इंपीचमेंट, इंपीचमेंट वर्ड सिर्फ और सिर्फ PRESIDENT के लिए आता है। इसके अलावा चाहे वाइस PRESIDENT हो, सीजेआई हो, इलेक्शन कमिश्नर हो, इन सबको किसी को भी हटाएंगे तो वो इंपीचमेंट नहीं होता, उसका इंग्लिश होता है रिमूवल।
महाभियोग का इंग्लिश इंपीचमेंट, महाभियोग जैसी प्रक्रिया उनके लिए लागू की जाती है, प्रोसेस होता है but not same as impeachment. Okay, इसके बाद अब हम देखते हैं राष्ट्रपति की शक्तियां। PRESIDENT की शक्तियों को हम क्लासिफाइड कर सकते हैं दो तरीके से, एक है साधारण ऑर्डिनरी पावर्स, दूसरी रहती हैं आपातकालीन शक्तियां इमरजेंसी पावर्स। ऑर्डिनरी पावर के रूप में फिर हम इसको क्लासिफाइड कर सकते हैं executive power, military power, financial power, legislative power, judicial power, veto power, other power. Emergency में सिर्फ तीन पावर आते हैं, article 352 national emergency, article 356 president rule, article 3600 financial emergency. सबसे पहले हम ऑर्डिनरी पावर देखते हैं। एग्जीक्यूटिव पावर यानी कार्यपालिका संबंधी शक्तियां। कार्यपालिका मीन्स सरकार हो गई यहाँ पर। तो भारत सरकार के जितने भी कार्य होते हैं वो सब राष्ट्रपति के नाम से किए जाते हैं। All the functions of Indian government are performed in his name. अब ये क्या करता है, भारत का राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की नियुक्ति करता है। Appointment of PM, prime minister Bharat के राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त किया जाता है और प्राइम मिनिस्टर से पूछ करके दूसरे मिनिस्टर भी राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त होते हैं। अब यहाँ कंडीशन है, प्राइम मिनिस्टर को क्या राष्ट्रपति नियुक्त करता है तो किसी को भी कर देगा, तो राष्ट्रपति उस पर्सन को प्राइम मिनिस्टर बनाएगा जिसे लोकसभा में बहुमत प्राप्त दल ने अपना नेता चुना हो। राष्ट्रपति appointment of attorney general, appointment of chief election commissioner, ambassador, राजदूत दूसरे देशों में जो रहते हैं, comptroller and auditor general, chief justice, other justice of supreme court, high court के जजेस, ये सारे अपॉइंटमेंट PRESIDENT के द्वारा किए जाते हैं। Appointment of member of UPSC, union public service commission का चेयरमैन और मेंबर। इसी प्रकार से कंबाइंड पब्लिक सर्विस कमीशन, दो या दो से अधिक राज्य मिलकर के अपने लिए जो आयोग बना देते हैं उसे कंबाइंड PSC बोलते हैं। वहां के भी चेयरमैन और मेंबर को कौन अपॉइंट करेगा, तो PRESIDENT का ये पावर मिला हुआ है। दूसरा पावर हम इसका देखते हैं, विधायी शक्तियां या लेजिस्लेटिव पावर। विधायी शक्तियों में देखेंगे कि राष्ट्रपति क्या कर सकता है, संसद की मीटिंग बुला सकता है, संसद के सत्र को बुला सकता है। Summons the meetings of parliament, can call for joint session of parliament. ये ऑर्डिनरी मीटिंग भी बुला सकता है और संयुक्त अधिवेशन को राष्ट्रपति ही बुलाता है। संयुक्त अधिवेशन जॉइंट मीटिंग की आवश्यकता पड़ती है कि लॉ बनाने का काम किसका है, पार्लियामेंट का। लॉ बनता कैसे है, दोनों हाउस से पास होगा, PRESIDENT के पास जाएगा तब बनेगा। जब कभी दोनों हाउस में कोई कॉन्ट्राडिक्शन, टकराव हो जाए, सहमति न बने, तो PRESIDENT जॉइंट सिटिंग बुलाएगा। जॉइंट सिटिंग की अध्यक्षता हमेशा लोकसभा का अध्यक्ष करता है। तो ये हम जब पार्लियामेंट पढ़ेंगे तो उसमें आसानी से समझ सकते हैं। PRESIDENT लोकसभा को भंग कर सकता है, डिजॉल्व कर सकता है। डिजॉल्व का मीनिंग होता है कि अब नए इलेक्शन कराए जाएंगे। क्लियर।
PRESIDENT जब कभी भी साल का पहला सत्र हो, यानी जैसे अभी 2018 स्टार्ट होगा तो 2018 में संसद की जो पहली मीटिंग होगी उस समय, और जब कभी नई लोकसभा चुन के आती हो, यानी लोकसभा के इलेक्शन होते हैं तो उसके फर्स्ट सेशन को राष्ट्रपति संबोधित करता है। ये उसका विशेष अधिकार है, एड्रेस करेगा उसको। क्लियर। राष्ट्रपति लोकसभा में दो एंग्लो इंडियन कम्युनिटी के मेंबर को, राष्ट्रपति राज्यसभा में 12 मेंबर को जो साइंस, आर्ट, लिटरेचर और सोशल सर्विस से बिलोंग करते हैं, उन्हें as a member of parliament appoint nominate करता है। क्लियर। इसके बाद और समझते हैं लेजिस्लेचर पावर में कि कोई भी कानून तभी बनेगा जब PRESIDENT के साइन हो जाएंगे। PRESIDENT के साइन नहीं होते तब तक उसको हम एक्ट ना बोल करके सिर्फ बिल कहते हैं, अध्यादेश कहते हैं। एक्ट अधिनियम तब कहेंगे जब उस पर उसके साइन हो जाएंगे। He can return an ordinary bill before parliament for its reconsideration. President के पावर हैं, बिल संबंधी पावर आगे देखेंगे। जब संसद कोई बिल पास करके भेजती है PRESIDENT को तो PRESIDENT उसे पुनर्विचार के लिए वापस लौटा सकता है, उस पर वीटो का भी यूज कर सकता है। नेक्स्ट है फाइनेंशियल पावर, वित्तीय शक्तियां राष्ट्रपति की। तो राष्ट्रपति की वित्तीय शक्तियों के बारे में समझें कि मनी बिल संसद कानून बनाती है, दो प्रकार के बिल होते हैं, एक ऑर्डिनरी बिल और दूसरे मनी बिल। ऑर्डिनरी बिल कभी भी लाए जा सकते हैं, लेकिन मनी बिल को लोकसभा में या संसद में रखना है तो सबसे पहले PRESIDENT से पूछना पड़ेगा। Money bill is introduced in Lok Sabha with prior permission of president. इसी प्रकार से भारत सरकार के सारे आय व्यय ये सब बजट से चलते हैं। आय बजट को ही हम एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट कहते हैं। संविधान का आर्टिकल 112 इसके बारे में व्याख्या करता है कि भारत के लिए राष्ट्रपति बजट संसद में रखवाएगा। ये संसद में बजट रखवाने की जिम्मेदारी PRESIDENT की है, ये खुद नहीं रखेगा, वो काम फिनेंस मिनिस्टर या अदर मिनिस्टर कर सकते हैं, लेकिन ये उसकी रेस्पॉन्सिबिलिटी रहती है। राष्ट्रपति हर पाँच साल में एक वित्त आयोग का फाइनेंशियल कमीशन को बनाता है। ये आर्टिकल 280 संविधान का अनुच्छेद 280 बोलता है कि भारत के संविधान के लागू होने के विद इन दो, दो वर्ष में एक वित्त आयोग बनेगा और उसके बाद हर पाँच साल में ये काम किया जाएगा। तो करंट में चौदहवां पंद्रहवां भी अब बनने वाला है, मीटिंग वो एक हो चुकी है उसकी। ये वित्त आयोग केंद्र और राज्य के बीच में फाइनेंशियल रिसोर्सेज को डिस्ट्रीब्यूट करता है। राष्ट्रपति के पास एक फंड होता है जिसे हम बोलते हैं आकस्मिक निधि, कंटिजेंसी फंड। ये 500 करोड़ रुपए उसमें रहते हैं। जब कभी ऐसी सिचुएशन हो जाए अचानक से जिसे प्रिडिक्ट ना किया जाए, तब राहत कार्यों के लिए या जो भी पैसे की नीड रहेगी तो 500 करोड़ रुपए इस फंड से कभी भी निकाले जा सकते हैं। क्योंकि भारत का सारा का सारा पैसा जमा होता है कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया में, उसमें पैसा निकालने के लिए संसद की परमिशन चाहिए। संसद की परमिशन it means meeting होगी, सांसदों को बुलाया जाएगा, वोटिंग होगी, तो ये काफ़ी लंबा प्रोसेस हो जाता है।
अब नेचुरल डिजास्टर है, कुछ आकस्मिक स्थिति है, कोई आपदा आई हुई है, सांसद को बुलाना, मीटिंग कराना, टाइम लगेगा। उस टाइम से बचने के लिए पहले ही 500 करोड़ का एक फंड राष्ट्रपति के पास रख दिया गया। राष्ट्रपति के पास रख दिया, it means ऐसा नहीं 500 करोड़ रख के वो अपने घर में बैठता है, बस उसके सिग्नेचर से 500 करोड़ कभी भी विड्रॉल किए जा सकते हैं। क्लियर? नेक्स्ट इसके हम पावर देखते हैं, क्षमादान की शक्तियां। ये आर्टिकल 72 में है, बहुत इंपॉर्टेंट शक्तियां रहती हैं। राष्ट्रपति पांच प्रकार से किसी भी व्यक्ति की सजा को माफ़ करता है। यहाँ याद रखना, राष्ट्रपति किस किस की सजा को माफ़ कर सकता है, तो इंडियन टेरिटरी में, भारतीय राज्य क्षेत्र में किसी भी कोर्ट ने किसी भी व्यक्ति को कोई भी सजा दी हो, चाहे वो फांसी की सजा हो, चाहे मिलिट्री कोर्ट ने कोर्ट मार्शल की सजा दी हो, वो सारी सजाओं को, सारे दंड को माफ़ कर सकता है। क्षमादान जो है ये हमारा फंडामेंटल राइट्स नहीं, व्यक्ति का अधिकार नहीं कि वो, ये तो सिर्फ इसलिए क्लॉज किया गया है कि कहीं कोई गलती ना हो गई हो कानून बनाते समय, हियरिंग करते समय, सुनवाई करते समय, तो उस गलती को राष्ट्रपति को एक प्रकार से अधिकार दे दिया गया है। ठीक, अब हम इसको देखते हैं कि कैसे कैसे इसमें ये फाइव टाइप्स ऑफ हैं। पहला आता है पार्डन, यानी क्षमा करना। अगर किसी को क्षमा किया जाता है, it means वो व्यक्ति उस सजा से भी बच गया और वो वैसा ही माना जाएगा जैसे कि उसने वो ऑफेंस किया ही नहीं था। ठीक, यानी अब वो आराम से यूपीएससी PSC की तैयारी कर सकता है। अगर उसने मर्डर भी कर दिया और राष्ट्रपति ने उसे क्षमा कर दिया तो सजा भी नहीं मिलेगी और आराम से उसका वेरिफिकेशन हो जाएगा। नेक्स्ट है, इसे हम बोलते हैं परिहार या रिमिशन। रिमिशन या परिहार, इसमें क्या किया जाता है, it reduce the amount of sentence without changing its character. इसमें सजा को कम करते हैं, मगर ये सजा जो कम होती है इसमें सजा के नेचर को नहीं बदलते। अगर किसी को 20 साल की सजा हुई थी, किस प्रकार से कि उसे सश्रम कारावास, 20 साल तक पत्थर तोड़ते हुए अपनी सजा गुजारनी है, अब उसकी सजा को कम करके कितना कर दिया जाता है, 10 साल कर देते हैं। तो 10 साल रहेगा लेकिन उसे पत्थर तो तोड़ने पड़ेंगे, यानी वहां पर जैसा कारावास था सश्रम सश्रम ही रहेगा, बस उसकी ड्यूरेशन को कम कर सकते हैं। It reduce the amount of sentence without changing its character. Clear? Next आता है जिसे हम बोलते हैं विराम या रेस्पाइट। रेस्पाइट या विराम में क्या कंडीशन रहती है, it means awarding a lesser sentence instead of the prescribed penalty in view of some special facts. यहाँ पर किसी को कठोर दंड मिला है तो उसके स्थान पर उसे सरल आसान सजा दी जा सकती है, लेकिन कुछ कंडीशंस के साथ। फॉर एग्जाम्पल ऐसा समझो कि किसी लेडी को फांसी की सजा दी गई है। अब लेडी को फांसी की सज़ा दी गई है और वो लेडी प्रेग्नेंट है तो उसे फांसी नहीं दी जाएगी, क्योंकि उस लेडी को सज़ा मिली थी, उसके बच्चे को सज़ा नहीं मिली थी, तो उसकी सज़ा को हो सकता है उम्र कैद में बदल दें। तो ये सर्टेन केसेस, कुछ स्पेशल केसेस में उसकी सज़ा पे विराम लगा देते हैं। नेक्स्ट तरीका है जिसे हम बोलते हैं कम्यूटेशन, लघुकरण। इसमें सज़ा के नेचर को बदल करके उसकी सजा में कमी की जाएगी। It merely substitutes one form of punishment for another of a lighter character. जैसे किसी को फांसी की सजा दी गई है, फांसी की सजा को माफ करके उम्र कैद में बदल सकते हैं। तो ये नेचर को जब चेंज करे तो इसे हम बोल सकते हैं कम्यूटेशन। और लास्ट टाइप है जिसे रिप्राइव या प्रविलंबन के नाम से जानते हैं। कोई पर्सन जिसको सजा मिली और उसने राष्ट्रपति के पास ये आर्टिकल 72 में अपील की हुई है और उस पर अभी तक कोई डिसीजन नहीं आया हुआ है, उस पर्सन को सजा क्या मिली है कि फांसी दे दी जाए, तो जब तक ये राष्ट्रपति की तरफ से उसकी अपील पर फैसला नहीं आ जाता है तब तक उसको फांसी नहीं दी जाएगी। तो ये एक प्रकार का टेम्परेरी क्लॉज है, इसे हम प्रविलंबन के नाम से जानते हैं। तो ये राष्ट्रपति की क्षमादान की शक्तियां, गवर्नर को भी ये शक्तियां मिली हैं बट कुछ लिमिटेशंस के साथ। राष्ट्रपति के कुछ वीटो पावर भी होते हैं। वीटो पावर राष्ट्रपति तीन प्रकार के वीटो का यूज करता है। जब कोई बिल उसके पास जाता है कानून बनने के लिए, उसके सिग्नेचर के लिए, तो राष्ट्रपति उस पर पहला स्टेप है he may give his assent to the bill. अगर उसने उस पर साइन कर दिए तो इस कंडीशन में वो बिल कानून का रूप ले लेगा, in which case it immediately becomes an act. दूसरी कंडीशन रहती है he may withhold his assent to the bill, वह अपनी अनुमति को विधारित करता है। अब ये विधारित करना का मतलब ये है कि उसने परमिशन नहीं दी, ये कुछ कंडीशंस में होता है। तीसरा रहता है कि वो किसी भी बिल को, अगर वो मनी बिल नहीं है तो उसको पुनर्विचार के लिए वापस लौटा सकता है। He may in the case of bills other than money bills and constitutional amendment bills return the bill for reconsideration of the house. हम ये राष्ट्रपति का ये वाला जो बिल वीटो, इसको आगे चल के देखेंगे। इन वीटो को हम तीन प्रकार से क्लासीफाइड करते हैं। एक होता है एब्सोल्यूट वीटो, निरपेक्ष वीटो, दूसरा होता है निलंबनकारी वीटो, सस्पेंसिव वीटो, तीसरा होता है जेबी वीटो या पॉकेट वीटो। तो भारत के राष्ट्रपति को ये तीनों वीटो मिले हुए हैं। अब यहाँ समझते हैं कि ये जो वीटो का यूज करेगा कैसे करेगा। बिल होता है तो बिल यानी कानून बनाने का एक प्रोसेस है। तो बिल प्रोसीजर ये रहता है कि संसद से बिल पास होगा, संसद से बिल पास होगा, संसद का बिल पास होगा, it means Lok Sabha, Rajya Sabha कहीं से भी आ जाएगा, दोनों हाउस से बिल पे अप्रूवल मिल गया और अप्रूवल मिलने के बाद आप PRESIDENT के पास जाता है। PRESIDENT के पास क्या क्या चॉइस रहती है। पहला, वो अपने साइन कर देता है, साइन कर दिया, ये बिल एक्ट में कन्वर्ट हो जाता है। दूसरा, वो क्या करता है कि वो मना कर सकता है कि वो उस पर साइन नहीं करेगा, डिनाई कर देगा, तो वो एक्ट नहीं बनेगा। तीसरी कंडीशन और होती है कि वो उसको वापस भेज देगा, आप इस पर रिकंसीडर करें। हो सकता है उसे ऐसा लगता है कि जल्दबाजी में कोई बिल बना के भेज दिया गया है, जब पुनर्विचार के लिए भेजेगा तो वो वापस पार्लियामेंट के पास जाएगा, पार्लियामेंट उस पर रिकंसीडर करती है, रिकंसीडर के साथ कुछ चेंज कर सकती है, विदाउट एनी चेंज फिर से वापस भेज देगी PRESIDENT के पास। देन अब इस कंडीशन में PRESIDENT बॉन्डेड है, यहाँ राष्ट्रपति मजबूर हो जाता है। किस बात के लिए मजबूर हो जाता है? साइन करने के लिए, आफ्टर रिकंसिडरेशन। क्लियर? अब ये जो वीटो का प्रयोग करते हैं, एब्सोल्यूट वीटो का मतलब होता है मना कर देना, करना ही नहीं है, तो राष्ट्रपति इसका उपयोग कर सकता है। कुछ कंडीशन क्या कि ऐसा बिल जो प्राइवेट बिल हो, प्राइवेट बिल क्या होता है? मिनिस्टर के अलावा किसी भी मेंबर ने कोई बिल भेजा हो वो प्राइवेट बिल कहलाएगा, मिनिस्टर के अलावा, अपार्ट फ्रॉम मिनिस्टर, चाहे वो सांसद रूलिंग पार्टी का ही क्यों ना हो, उसका बिल भी प्राइवेट बिल कहलाएगा। तो प्राइवेट बिल पर PRESIDENT बिल्कुल मना कर देगा, साइन नहीं करेगा, इसको हम एब्सोल्यूट वीटो के नाम से जानते हैं। सस्पेंसिव वीटो होता है कि ये ऑर्डिनरी बिल को वापस भेज देते हैं पुनर्विचार के लिए, उसे हम उस वहाँ पर जो वीटो यूज में लाया गया उसे हम सस्पेंसिव वीटो कहते हैं। याद रखेंगे सस्पेंसिव वीटो का यूज मनी बिल में नहीं होता। और तीसरी एक और कंडीशन है कि ऑर्डिनरी बिल की कंडीशन में PRESIDENT को ये नहीं बोला गया है कि आप इस पर कितने टाइम के अंदर साइन करें। पॉकेट वीटो जैसे बोलते हैं कि कोई बिल PRESIDENT के पास आया, PRESIDENT ने ना तो उस पर साइन किया ना रिकंसिडर किया, और वो अपनी डायस पे अपनी जेब में रख के बैठ गया, इसको बोलते हैं पॉकेट वीटो या जेबी veto. It is when the president neither gives his assent nor returns a bill for reconsideration. He withhold his assent to that bill for an unlimited period of time. ये पॉकेट वीटो का उपयोग किया था PRESIDENT ज्ञानी जैल सिंह, राजीव गांधी सरकार 1986 में एक post act, postal and telegraph act वाला बिल था, उस पर ना इन्होंने साइन किए ना ही इसको मना किया, तो उसे बोलते हैं पॉकेट वीटो। राष्ट्रपति की दूसरी अन्य शक्तियों में हम देख सकते हैं ऑब्जेक्टिव के पॉइंट ऑफ व्यू से कि राष्ट्रपति को क्या माना जाता है, तीनों सेनाओं का प्रमुख। He is the supreme commander in chief of all the three armies India. राष्ट्रपति ही युद्ध और शांति की घोषणा करता है। All the pacts and agreements with international countries are signed under his name. जितने भी दूसरे देशों से संधियां होती हैं, समझौते होते हैं, वो सब भारत के राष्ट्रपति के नाम से। कोई भी मिनिस्टर क्यों ना जाए तो मिनिस्टर किसके पावर का यूज करता है, वो संधि समझौते के लिए भारत के राष्ट्रपति का यूज करता है। हम ऑर्डिनरी पावर ऑलमोस्ट सब कंप्लीट कर चुके हैं। अब इसकी बचती हैं इमरजेंसी पावर, आपातकालीन शक्तियां। तो आपातकालीन शक्तियां तीन थी, आर्टिकल 352, आर्टिकल 356, आर्टिकल 360। इसको एक एक करके क्लियर करेंगे। आप अभी तक जो बताया गया इसमें कहीं कोई अगर डाउट रहता है तो उसको कमेंट सेक्शन में जाके आप लिख सकते हैं, आपको आपके डाउट का रिप्लाई मिलेगा।